नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल। भारत समेत दुनिया के कई देशों में कोरोना वायरस के नए मामले रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। कोरोना के सबसे खतरनाक वेरिएंट ओमिक्रॉन ने भी कई देशों की चिंता को बढ़ा दिया है। Omicron Variant को फैलने से रोकने के लिए कई देश ने प्रतिबंध भी लगाने शुरू कर दिए हैं और इस बीच ही विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी ओमिक्रॉन को लेकर कई चेतावनी भी जारी कर दी है। आपको बता दें कि WHO ने कहा है कि Omicron Variant के बीच सर्दी, खांसी और आम बीमारी समझने की गलती ना करें। ओमिक्रॉन से पूरा मेडिकल सिस्टम पस्त हो गया है और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि इसको हो सकता है पस्त। और WHO के वरिष्ठ आपात अधिकारी कैथरीन स्मॉलवुड ने भी कहा है कि अब सावधानी बरतना बेहद जरूरी है। ओमिक्रॉन संक्रमण की बढ़ती रफ्तार दर को विपरीत प्रभाव डाल सकती है और ओमिक्रॉन डेल्टा वेरिएंट से थोड़ा कम घातक है, लेकिन ये मौत का कारण बन सकता है। उन्होंने कहा कि हम बहुत खतरनाक चरण में हैं और हम पश्चिमी यूरोप में संक्रमण दर में काफी बढ़ोतरी देख रहे हैं और इसका पूरा प्रभाव अभी तक स्पष्ट नहीं है। इससे पहले WHO के महानिदेशक टेड्रोस अधनम घेब्रेयेसस ने भी कहा कि मुझे इस बात की बहुत चिंता है कि डेल्टा के प्रकोप के दौरान ही ओमिक्रॉन का ज्यादा संक्रमण होना मामलों की सुनामी लाने की आशंका को दर्शाता है। नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से संबंधित जोखिम बहुत ज्यादा बना हुआ है और बता दें आपको कि कई देश फिलहाल कोरोना Omicron Variant के मामले में आई उछाल से ग्रस्त हैं और इस स्वरूप की पहचान दक्षिण अफ्रीका और बोत्सवाना में ही पिछले साल नवंबर में की गई थी और उसके बाद से ही ओमिक्रॉन 100 देशों में फैल चुका है। भारत में अब तक 23 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में ओमिक्रॉन संक्रमण के कुल एक हजार आठ सौ बानवे मामले सामने आ चुके हैं। ब्रिटेन में भी ओमिक्रॉन संक्रमण के मामले रिकॉर्ड स्तर पर तेजी से बढ़ रहे हैं और देश में पहली बार कोरोना संक्रमण के 2 लाख से ज्यादा मामले सामने आए हैं। ओमिक्रॉन संक्रमण में तेजी के कारण जो है अस्पतालों की स्थिति काफी खराब हो चुकी है और अस्पतालों में कर्मचारियों की भी काफी कमी बताई जा रही है, जिसकी वजह से इलाज में भी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में यहाँ संक्रमण के कई मामले जो है वो सामने आ चुके हैं और सरकारी आंकड़ों के मुताबिक कोरोना संक्रमण से देश में 48 और लोगों की मौत हो गई है। अस्पतालों में संक्रमित लोगों और वेंटिलेशन की भी जरूरत पड़ रही है। आपको बता दें कि अस्पतालों में स्टाफ की भी भारी कमी बताई जा रही है। वहीं राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवा कर्मचारियों की भी कमी से जूझ रहा है और पॉजिटिव पाए जाने के बाद कई कर्मचारी अपने घर पर थे और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री सबसे ज्यादा संक्रमण प्रभावित क्षेत्रों में अस्पतालों में स्टाफ की कमी को जल्द दूर करने का वादा किया है। उन्होंने कहा कि नाइटिंगेल क्लिनिकों को सक्रिय किया जा रहा है और साथ ही सेना के सपोर्ट के लिए कई मेडिकल स्वयंसेवक इस काम में जुटे हुए हैं। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने कहा कि कोविड के साथ हमारी लड़ाई खत्म नहीं हुई है। अगर कोई सोचता है कि कोविड-19 के साथ हमारी लड़ाई खत्म हो गई है तो ये तो गलतफहमी है। ये बहुत अधिक सावधानी बरतने का वक्त है। हालाँकि उन्होंने और एक राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन को खारिज कर दिया है। उन्होंने कहा कि लोग बूस्टर डोज और टीकाकरण ले रहे हैं। परिवहन नेटवर्क स्टाफ की कमी से दिक्कतों आ रही हैं और जिससे यात्रियों को भी सार्वजनिक अवकाश के बाद काम पर लौटने के लिए लंबे इंतजार का सामना करना पड़ रहा है। पीएम बोरिस जॉनसन ने कहा कि परिवहन और खाद्य प्रसंस्करण सहित एक लाख महत्वपूर्ण श्रमिकों के लिए भी रोजाना टेस्टिंग का भी एक नया कार्यक्रम ब्रिटेन को ओमिक्रॉन लहर से बाहर निकलने में मदद करेगा। वैक्सीन आपको बता दें कि मिनिस्टर मैगी थ्रोन ने कहा है कि ये स्पष्ट नहीं है कि ब्रिटेन के कितने लोग सेल्फ आइसोलेशन में हैं। जानकारी के मुताबिक नेशनल हेल्थ सर्विसेज से भी जुड़े करीब पचास हजार कर्मचारी बीमारियाँ आइसोलेशन की वजह से ही अनुपस्थित हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यानी 5 जनवरी को पंजाब के फिरोजपुर का दौरा करेंगे और इस दौरान वो राज्य में बयालीस हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए के से भी ज्यादा लागत के कई विकास परियोजनाओं का शिलान्यास भी करेंगे। आपको बता दें कि पीएमओ ने एक बयान में कहा कि इस दौरे के दौरान PM Delhi Amritsar Katra expressway और अमृतसर ऊना खंड की चार लेन में ही परिवर्तित करने और मुकेरिया तलवाड़ा में भी रेल लाइन का आगमन परिवर्तन और फिरोजपुर में पीजीआई सैटेलाइट केंद्र और कपूरथला और होशियारपुर में दो नए चिकित्सा महाविद्यालय की स्थापना संबंधित परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे। और पीएम मोदी ने कहा है कि देश भर में संपर्क को बेहतर करने के लिए प्रधानमंत्री के प्रयासों के तहत पंजाब में भी कई राष्ट्रीय राजमार्ग के विकास की पहल की गई है और इसके परिणाम स्वरूप राज्य में साल 2014 में नेशनल हाईवे की लंबाई जहां 1700 किलोमीटर थी, वहीं साल 2021 में ये बढ़कर 4100 किलोमीटर हो गई है। बयान में पीएमओ ने कहा कि इन्हीं प्रयासों को जारी रखने के क्रम में प्रधानमंत्री पंजाब में दो मुख्य सड़क गलियारों की आधारशिला रखेंगे। आपको बता दें कि करीब एक सौ उनहत्तर किलोमीटर लंबे दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे को उनतीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए की लागत से विकसित किया जाएगा और इस सड़क बन जाने से बन जाने से ही दिल्ली से अमृतसर और अमृतसर से कटरा तक के सफर को आधे समय में तय किया जा सकेगा। और पीएमओ के मुताबिक ग्राउंडफील्ड एक्सप्रेस में सिख धार्मिक स्थलों सुल्तानपुर लोधी और गोइंदवाल साहिब, इसके साथ ही खडूर साहिब, तरनतारन और कटरा में मौजूद हिंदुओं की पवित्र धर्मस्थली वैष्णो देवी को जोड़ेंगे। यह एक्सप्रेस में हरियाणा, चंडीगढ़, पंजाब और जम्मू कश्मीर के प्रमुख औद्योगिक शहरों जैसे कि अंबाला, चंडीगढ़, मोहाली, संगरूर, पटियाला और लुधियाना, जालंधर, कपूरथला और कठुआ और सांबा को भी जोड़ेंगे।